हेलो दोस्तो कैसे आप सब उमीद करता हूं आप लोग अच्छे हुए तो जो कि मेरी वीडियो पहली बार देख रहा है मैं बोलना चाहूंगा मेरे नाम दीरेज है मैं एक शेफ हूं मैं होटल से रिलीट वीडियो बनाता है तो चलिए शुरुबात करते हैं आज हम टॉपिक ले रहे हैं आज ले रहे हम लोग पाट 3 का कि हम किस प्रकार से एक रेस्टरंट को ओपन करते हैं हमें क्या क्या स्टेप से ले पड़ते हैं इसे पहले मेरी दो वीडियो में आप पीछे स्क्रोल करके देखेंगे तो आपको मिल जाएंगी तो पहली अगर मैं पहले आपको बता दू मैंने पुराने वारे वीडियो में क्या बता है तो जब से पहली वीडियो थी उसमें हमने बात करें थी concept के बारे में और location के बारे में कि हमें कैसे decide करना है concept का location का दूसरे वाले पार्ट में हम लोगों ने discuss किया था आपने कुजीन के खरीडनी है यहां यह और यहां जो का बारी आती है सब तो आपकी बारी आती है, एक्युप्मेंट खरीडने की शनी और अपना फर्णिचे थरीड में की, जी हाँ, तो आप लोगों को यह डिसाइड करना है, चुकि मैं आपको बता दो जिसके हमारे बेसिक एक्यूपेंट्स होते हैं किचन के लिए हमारे रेंजिस होगे, ओपन होगया, सालमेंडर होगया, डीफ रेट फायर होगया, हमारे यह सब चीज़े हमारे हमारे बेसिक एक्यूपेंट्स है, इसके अलावा जो आप इक स्पेसिफिक कॉंसर्ट पर जा रहे हैं, आप लोग चैनीज पर जा रहे हैं तो आपका वाफोन आपका बहुत ज़्यादा जरूरी है, या इंडियन में आप कबाप्स वगरा चाहते है तो आपके पास तंदूर होना जरूरी है, तंदूर आपका इलेक्टिर्गी आ जाता है, ग्याज भी आता है, तो आपको देखना है कि किस हिसाब से आपको सभूयत है, तो आपको एक खुद डिसाइड करना है, इसके बाद अगर हम बात करें, आपको किसी एक फास्फूद में जाना है तो आपके जो mixer होगे, grinders होगे, वो चाहिए है, साथ लिंड, अगर आप concept start करें तो आपको जो stone ग्राइंड होता है, जिससे कि आपका जो इडीड हो सबाटर भी पिसता है, वो चाहिए होगा आपका, तो ये सारी चीज़े आपके concept पे decide करती हैं, और आपका जो investment बड़ा हिस्वे आपके चला जाता है इसके अलावा जो आपकी वर्किंग टेबल सोगी आपकी नाइट सोगी जो बेसिक रिक्वाइरमेंट है आपकी इसके बाद करूं अगर आप एक रेस्टरन खोल रहे हैं तो आपको फर्वीचर हो गया आपको उसपे आपको पैसा खाच करता है तो अगर आप क्लावड किचेन कर रहे हैं तो आपको फर्वीचर वारा काम आपको नहीं रिप करना है तो आपको सिर्फ उस ताहिं पर अपनी किचेन के एक्यूपेंट के बारे में आपको खर्च करना है तो यह था हमारा आज का तीसरा पार्ट तो मैं उम्मीद कर अगर आपको कोई concept start करना है, मानी जी आपको snacks का हो गया, something दो हो गया, चैनिज हो गया, तो आप मुझे questions कर सकते हैं, तो मैं आपको basic requirements होते हैं, उसके बारे में आपको बताने की कोशिश करूगा कि आपका कि इतना करीप पैसा लग जाएगा, या पो कौन-कौन से equipment की आपको जी जो वीडियो बनाओ, उनके बारे मिनाओ, तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए, जैंद,